हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। तो हम लोग जो है भारत का इतिहास पढ़ रहे हैं। भारत के इतिहास में क्या है कि प्राचीन भारत का इतिहास है जो सारा खत्म हो चुका है। हम लोग अभी मेडिएवल हिस्ट्री पढ़ रहे हैं। सैंतीस क्लास ऑलरेडी हो चुका है। अगर वीडियो नहीं देखें तो जाके क्या करिएगा, इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है इंडियन हिस्ट्री के नाम से, वो सारा जाके क्या कर सकते हैं कि आप वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, साथ ही साथ अगर इसका PDF चाहिए तो क्या करना है कि टेलीग्राम का लिंक दिया होता है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप जाकर जा सारा PDF वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। हम लोग पिछले क्लास में क्या देखे थे तो विजयनगर साम्राज्य को देखे थे। इस वाले में क्या देख लेंगे तो हम लोग जानते हैं कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट Bahmani samrajya भी है exam के पर्पज से, तो वो भी हम लोग देख लेते हैं। विजयनगर साम्राज्य और Bahmani samrajya ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है exam के पर्पज से, तो पिछला क्लास और आज वाला क्लास जरूर देख लेना है, क्योंकि इससे हमेशा एग्जामिनर एक से दो क्वेश्चन बनाते रहता है। ठीक है, तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, कमेंट करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। हम लोग मध्यकालीन भारत के इतिहास में सोलह क्लास ऑलरेडी कर चुके हैं, जिसमें पिछले क्लास में हम लोग क्या किए थे कि विजयनगर साम्राज्य को खत्म किए थे, और आज हम लोग क्या चीज़ को खत्म कर लेंगे तो Bahmani samrajya को खत्म करके कल से हम लोग क्या करेंगे कि अपना मुगल साम्राज्य को शुरू कर लेंगे। ठीक है, तो आपसे अगर पूछे कि Bahmani samrajya कब से कब तक चला था, तो आपको सबसे पहले याद रखना है कि तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में इसका स्थापना हुआ था और ये पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी तक चला था। ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो बहमनी जो साम्राज्य था दक्षिण भारत में था, आपको याद रखना है कहाँ पे था। अगर मैप में देखें तो आपका ये देखिए कृष्णा नदी है, और ये कृष्णा नदी के नीचे जो था रायचूर के नीचे रायचूर दोआब था। इसी के चलते क्या चीज में लड़ाई होते रहता था, बहमनी किंगडम और विजयनगर किंगडम के साथ लड़ाई होते रहता था। ये रायचूर किंगडम, रायचूर जो दोआब था किस लिए लड़ाई होता था, तो ये रायचूर का जो क्षेत्र था इस ये जो बहुत ज्यादा क्या था कि उपजाऊ था, लोहा पाया जाता था, आयरन पाया जाता था और और भी खनिज पाए जाने के कारण ये दोनों के बीच में क्या था कि बहुत ज्यादा लड़ाई होते रहता था। ठीक है, इसी इसको आपको क्या करना है कि याद रखना है। तो ऊपर वाला जो था क्या था कि बहमनी किंगडम था और नीचे वाला विजयनगर किंगडम था। ऊपर वाला जो था मुस्लिम किंगडम था और नीचे वाला हिंदू किंगडम था। ये भी बात आपको ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है, तो बहमनी जो साम्राज्य था एक क्या था कि दक्कन का एक फारसी मुस्लिम राज्य था और एक प्रमुख मध्य का मध्य युग में क्या था कि भारतीय राज्यों में से एक था। ये भी बात आपको याद रखना है। ठीक है, इसके बारे में सबसे पहले सवाल क्या बनाता है कि Bahmani samrajya का स्थापना कौन किया था, तो आपको याद रखना है कि Bahmani samrajya का जो स्थापना किया था अलाउद्दीन हसन बहमन शाह किया था, जिसका नाम क्या था, जफर खान के भी नाम से हम लोग जानते हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। यही जो था अलाउद्दीन हसन बहमन शाह, जिसको जफर खान के भी नाम से जानते हैं, यही क्या किया था कि तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में Bahmani samrajya का स्थापना किया। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, साथ ही साथ एक काम क्या करता था पहले, मतलब Bahmani samrajya की स्थापना करने से पहले क्या काम करता था ये आपसे पूछ सकता है। तो मोहम्मद बिन तुगलक के यहाँ नौकरी करता था नौकरी एक अच्छा पोस्ट पे कुलीन व्यक्ति था, मतलब बहुत पढ़ा लिखा व्यक्ति था, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में क्या किया कि Bahmani Samrajya को एक अलग सा स्वतंत्र राज्य का स्थापना किया। इस कौन किया था तो आपको याद रखना अलाउद्दीन हसन बहमन शाह, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं तो क्या है कि अलाउद्दीन हसन बहमन जो शाह था वो अपने साम्राज्य को कृष्णा नदी तक क्या किया था कि ये पूरा किया था। ये वाला आप देख सकते हैं, यहाँ तक क्या किया था कि ये हसन शाह था वही क्या किया था कि लाया था, ये बात आपको ध्यान में रखना है, मतलब कि बढ़ाया था। और साथ ही साथ आप देखते हैं आगे तो क्या है कि ये जो हसन शाह था वो क्या किया था कि अपना गुलबर्गा में राजधानी बनाया था Bahmani Samrajya का, तो ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। ये गुलबर्गा देखिए यहाँ पर ये क्षेत्र पड़ता है, मैप में देख सकते हैं, ये अभी कर्नाटका में पड़ता है, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे हम लोग पढ़ते हैं Bahmani Samrajya के शासक के बारे में। इसमें क्या हुआ कि जितने भी शासक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हुए हैं exam के पर्पज से जो भी इंपॉर्टेंट है उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं कि वो काम क्या किया था, और आगे हम लोग इसका एडमिनिस्ट्रेटिव देख लेंगे कि कैसे कैसे इसका राज्य चलता था और कैसे इसका पतन हुआ था, वो भी हम लोग देख लेंगे। तो मुहम्मद शाह प्रथम के बारे में सबसे पहले देखते हैं। तो मुहम्मद शाह प्रथम के बारे में देखते हैं तो सबसे पहले आपको याद क्या रखना है मुहम्मद शाह प्रथम के बारे में कि ये कब से कब तक इसका शासनकाल चला था, तो आपको याद रखना है कि तेरह सौ अंठावन ईस्वी से लेके तेरह सौ पचहत्तर ईस्वी तक चला इसका शासनकाल, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। मतलब कि अलाउद्दीन हसन बहमन शाह के बाद ये क्या हुआ कि अगला शासक बना किसका, तो Bahmani Samrajya का तेरह सौ अंठावन ईस्वी में, ये बात आपको ध्यान में रखना है। और ये जो एक व्यक्ति था योग सेनापति था और एक एडमिनिस्ट्रेटर बहुत अच्छा था, तो ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। ये क्या काम का किया था तो आपको याद रखना है जो वारंगल अभी आंध्र प्रदेश में पड़ता है उसको क्या किया था कि कपाया जो वहां का नायक था और साथ ही साथ विजयनगर के जो शासक था बुका प्रथम उसको हराया था, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि बुका प्रथम को कौन Bahmani Samrajya का शासक हराया था, तो आपको याद रखना है कि मुहम्मद शाह प्रथम हराया था, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं मुहम्मद शाह द्वितीय के बारे में। तो मुहम्मद शाह द्वितीय का अगर शासनकाल पूछ ले कि कब से कब तक था, तो आपको याद रखना है कि तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी से लेके तेरह सौ संतानवे ईस्वी तक रहा। मतलब मुहम्मद शाह प्रथम के बाद कौन बना इसका शासक, तो आपको याद रखना है कि मुहम्मद शाह द्वितीय। मुहम्मद शाह द्वितीय गद्दी पर कब बैठा था, तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी में बैठा, ये बात आपको ध्यान में रखना है Bahmani Samrajya का। और ये जो था एक शांत व्यक्ति था, मतलब कि ये बगल अड़ोसी पड़ोसी से लड़ना नहीं चाहता था, ये क्या चाहता था कि मैत्रीपूर्ण संबंध बनाकर रखें, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है मुहम्मद शाह द्वितीय के बारे में। ये कई मस्जिद बनाया, मदरसे बनाया। मदरसा क्या होता है तो हम लोग देख जानते हैं कि ये शिक्षा का स्थान होता है जिसमें मुस्लिम समाज के क्या होते हैं कि इसमें बच्चे पढ़ते हैं, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो ये बहुत सारा मदरसा बनवाया था और अस्पताल बनाया था, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे हम लोग किसके बारे में पढ़ते हैं तो फिरोज शाह बहमनी के बारे में पढ़ते हैं। तो मुहम्मद शाह द्वितीय के बाद कौन इसका Bahmani Samrajya का शासक बना, तो आपको याद रखना है कि फिरोज शाह बहमनी, ये बात आपको ध्यान में रखना है। ये शासक कब बना था तो तेरह सौ संतानवे में बना।
और कब तक रहा था? तो 1422 ईस्वी तक रहा था। ये बात आपको ध्यान में रखना है। एक ग्रेट सेनापति था, महान सेनापति था, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। और ये जो था विजयनगर के शासक देवराय प्रथम को हराया था। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछ चुका है, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि ऐसे क्वेश्चन बनाते रहता है कि देवराय प्रथम को कौन Bahmani Samrajya का शासक हराया था, तो आपको याद रखना है फिरोज शाह बहमनी। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। ज्यादा इसमें याद नहीं रखना, ये सब आप याद रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन ही सोल्व करने से मतलब है, ज्यादा डिटेल्स में पढ़ने से इसका कोई फायदा है नहीं, ठीक है। आगे जब हम लोग देखते हैं तो क्या है कि अहमद शाह के बारे में पढ़ते हैं, इसका क्वेश्चन बनता है, इंपॉर्टेंट है, तो इसमें चार पांच लाइन याद रखिएगा। इसका ये शासक कब बना, तो आपको याद रखना है कि 1422 ईस्वी में, मतलब कि फिरोज शाह बहमनी के बाद ये क्या बना कि उत्तराधिकारी किसका बना, तो आपको याद रखना है कि Bahmani Samrajya का, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अहमद शाह अगला शासक बना किसके जगह पे, तो फिरोज शाह बहमनी के जगह पे। कब बना, तो 1422 ईस्वी में। कब तक इसका शासनकाल चला, तो 1436 ईस्वी तक चला था। ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। ये बहुत ज्यादा निर्दयी था, मतलब कठोर था और हृदयहीन व्यक्ति था, ये बात आपको ध्यान में रखना है। और साथ ही साथ क्या याद रखना है कि उसने वारंगल राज पर विजय भी प्राप्त किया था, ये भी बात आपको याद रखना है। ये गुलबर्गा जो इसका राजधानी था उसको बदल कर कहाँ पे किया था, तो बीदर किया था, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ये क्वेश्चन हमेशा बनते रहता है कि कौन ऐसा Bahmani Samrajya का शासक था जो गुलबर्गा से राजधानी बदलकर बीदर किया था, तो आपको याद रखना है अहमद शाह, ठीक है। इसका मृत्यु कब हुआ, तो 1436 ईस्वी में इसका मृत्यु हो गया। तब इसका क्या हुआ कि इसका शासन खत्म हो गया, ये बात आपको ध्यान में रखना है। इसके शासन खत्म होने के बाद अगर पूछे कि Bahmani Samrajya का शासक कौन बना, तो आपको याद रखना है कि इसके बाद मुहम्मद शाह तृतीय शासक बना था। और मुहम्मद शाह तृतीय के बाद ये क्या होने लगा था, साम्राज्य टूटने लगा था, बिखरने लगा था, कमजोर पड़ गया था, ये बात आपको ध्यान में रखना है। मुहम्मद शाह तृतीय कब बना शासक, तो आपको याद रखना है कि चौदह ईस्वी में बना। और कब तक रहा इसका शासनकाल, तो आपको चौदह सौ बेरासी ईस्वी तक इसका शासनकाल रहा था। ये मात्र नौ वर्ष का बच्चा था तभी इसको सुल्तान बना दिया गया था, ऐसे ही घोषित कर दिया गया था नाम लेकर, मतलब कि आप समझिए कि इस नाम से काम चल रहा है। जैसे अभी राष्ट्रपति के नाम से सारा काम चलता है, लेकिन मेन आदमी कौन होता है, प्रधानमंत्री होता है। ठीक उसी तरीका से इसको मात्र नौ साल में तो घोषणा कर दिया, लेकिन मेन काम कौन करता था, तो मुहम्मद गवान करता था। कहीं कहीं पे ख्वाजा मुहम्मद गवानी लिखा रहेगा, वो ही एक व्यक्ति है जिसका नाम क्या है, वही सेम व्यक्ति है जिसका नाम क्या है, मुहम्मद गवान। ये बात आपको ध्यान में रखना है। मतलब कि मुहम्मद शाह तृतीय शासक तो बना नौ साल के उम्र में, लेकिन काम कौन करता था, तो मुहम्मद गवान करता था। ये बात आपको ध्यान में रखना है। ये प्रधानमंत्री के रूप में ये काम करता था, सारा कार्यकाल संभालता था कौन, तो मुहम्मद गवान संभालता था। ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। मुहम्मद गवान बहुत पढ़ा लिखा व्यक्ति था, ईरान का, मतलब कि उस समय फारस का व्यक्ति था, एक बहुत पढ़ा लिखा व्यक्ति था ये।
बहुत बड़ा इतिहासकार, फारस और ईरानी और उर्दू लैंग्वेज बहुत सारा ये जानता था, साथ ही साथ ये मैथमेटिक्स भी बहुत अच्छा जानता था। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। और ये इतना पढ़ा लिखा होने के कारण ये क्या किया कि एक कुशल नेतृत्व किया Bahmani Samrajya का और बहुत शक्तिशाली इसके समय में हो गया था, ये भी बात आपको ध्यान में रखना है। मोहम्मद गवन क्या किया था, गवान क्या किया था, तो आपको याद रखना है कि ये कोकण, उड़ीसा, संगमेश्वर और विजयनगर और साथ ही साथ किसको, गोवा को भी ये क्या कर लिया था, तो अपने राज्य में मिला लिया था। ये बात आपको ध्यान में रखना है। वहां के शासकों को हरा कर क्या कर लिया था कि अपने राज्यों में मिला लिया था, ये बात आपको ध्यान में रखना है। आगे जब ये पांच राज्यों के पांच राज्य के बारे में आता है तो आप ध्यान में रखिएगा कि Bahmani Samrajya में हमेशा आप जब पढ़ते होंगे तो पांच राज्यों के बारे में आता है। ये पांच राज्यों के बारे में क्या आता है कि जब मोहम्मद शाह तृतीय का मृत्यु हुआ चौदह सौ बिरासी ईस्वी में, तो क्या हुआ कि इसका जो आने वाला उत्तराधिकारी था Bahmani Samrajya का वो बहुत ज्यादा कमजोर था। इस कारण से क्या हुआ था कि बहमनी जो साम्राज्य था पांच राज्यों में क्या हो गया था कि टूट गया था। ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। कौन कौन से राज्य में टूटा था कभी कभी ये पूछ लेता है, ऐसे तो पूछता तो नहीं है लेकिन पूछ लेता है, तो आपको ध्यान में रखना है कि बीजापुर, अहमदनगर, बेरा और गोलकुंडा और बिदिर, ये पांच राज्यों में क्या हुआ था कि मोहम्मद शाह तृतीय के बाद ये टूट गया था, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं इसका एडमिनिस्ट्रेटिव, कैसे इसका प्रशासन काम करता था। तो आपको सबसे पहले याद क्या रखना है कि इसका जो सुल्तान होता था, मतलब कि राजा होता था, समांती प्रकार का प्रशासन करता था, अपनाया था। ये बात आपको ध्यान में रखना है, मतलब कि किसी के अंदर काम करना होता है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं तो क्या है कि तराफस, तराफस क्या होता था कि राज्य जो होता है, मतलब कि जैसे अभी इंडिया अपना देश है और उसमें कई राज्य है, ठीक है। तो ये राज्य जो होता था कई प्रांतों में विभाजित होता था, जो उसको हम लोग क्या उस समय नाम से जानते थे Bahmani Samrajya में, तो तराफस के नाम से जानते थे। ये बात आपको ध्यान में रखना है। और तरफदार जो होता था ये गवर्नर होता था किसका, तरफ का, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। तरफदार को अमीर नाम से भी जानते थे, ये बात आपको ध्यान में रखना है। गोल गुंबद के बारे में हमेशा आप सुनते रहते होंगे, Bahmani Samrajya के टाइम में ही बना था। तो गोल गुंबद या गोल गुंबज ये दोनों सेम ही है। फारसी बीजापुर के सुल्तान मुहम्मद आलिद शाह का ये मकबरा है। बीजापुर अभी कर्नाटका में है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ से सबसे पहले क्वेश्चन तो ये बन जाता है कि गोल गुंबद कहाँ पे है, तो कर्नाटका में है, बीजापुर में है। और ये किसका मकबरा है, तो मुहम्मद आलिद शाह का है, ठीक है। कौन बनवाया था, तो दाबुल के याकूत जो था इसको फारसी वास्तुकार था जो इसको सोल्व कब किया था, मतलब कि इसको पूरा कब किया था, तो सोलह सौ छप्पन ईस्वी में इसको निर्माण करवाया था। एक्चुअली में सोलह सौ छब्बीस ईस्वी में इसका कार्य शुरू हो गया था गोल गुंबद का मतलब शुरू हो गया था बनना। और पूरा कब हुआ था तो आपको याद रखना है कि सोलह सौ छप्पन ईस्वी में इसका काम पूरा हुआ था। मतलब पूरा काम सोल्व कब हुआ था तो सोलह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आगे जब हम लोग देखते हैं तो ये बीजापुर का जो गोल गुंबद है इंपॉर्टेंट क्यों है, तो आपको याद रखना है कि बीजापुर में जो गोल गुंबद है उसको फुसफुसाहट गैलरी भी बोलते हैं। मतलब कि आप धीरे धीरे एक कोना में बोलिएगा ना तो दूसरे कोने में क्या होगा कि उसका सारा गूंज सुनाई दे देता है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है तो फुसफुसाहट गैलरी के भी नाम से जानते हैं। ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं कि जो Bahmani Samrajya था शिक्षा में क्या योगदान दिया था। तो बहमनी जो सुल्तान था वो शिक्षा पर बहुत ध्यान दिया था, ये बात आपको ध्यान में रखना है। अरबी फारसी को बहुत प्रोत्साहित किया था शिक्षा में और उर्दू भाषा को भी इसी काल में विकास हुआ था, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। अनेक एक क्या किया था कला और वास्तुकला के बारे में जब देखते हैं तो क्या है कि अनेक मस्जिदें, मदरसा और पुस्तकालय का भी निर्माण किया था, जिसमें आप देखते हैं तो गुलबर्गा में जुमा मस्जिद जो है गोलकुंडा ने, ये गोलकुंडा का जो किला है यही बनवाया था कौन, तो Bahmani Samrajya में ही बना था। बीजापुर में जो गोल गुंबज है अभी जो देखें वो भी इसी के शासनकाल में बना था। मोहम्मद गवान के मदरसे भी इसी के शासनकाल में बना था, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। Bahmani Samrajya का अगर पतन के बारे में पूछ ले लास्ट में कि ये पतन क्यों हो गया था, इसका विनाश क्यों हो गया था, तो आपको सबसे पहले क्या याद रखना है कि ये जो था आपका ऊपर में Bahmani Samrajya और ये विजयनगर साम्राज्य, ये दोनों एक दूसरे से हमेशा लड़ते रहता था। तो लड़ने से ऐसा नहीं होता है कि एक को लाभ होता है एक को घाटा होता है। लड़ाई चाहे भले स्थिति कोई जीत जाए, घाटा दोनों को होता है, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये हमेशा लड़ने के कारण क्या होता था कि लगातार युद्ध होने के कारण एक कमजोर धीरे धीरे होता चला गया, धन का तो मतलब हानि होता ही है, ठीक है। मुहम्मद शाह तृतीय के बाद आयोग और कमजोर उत्तराधिकारी मिला। अभी देखे थे कि मुहम्मद शाह तृतीय जिसको मोहम्मद गवान कंट्रोल करता था, उसके बाद कोई इसका अच्छा उत्तराधिकारी नहीं मिल पाया, ठीक है। बहमनी शासकों और विदेशी अमीरों जो था उसके बाद उसके साथ क्या होता रहता था, हमेशा लड़ाई होते रहता था। ये तीन चार कारण से क्या हो गया था कि Bahmani Samrajya क्या हो गया था कि पतन हो गया था। तो इतना बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, Bahmani Samrajya से। तो चलिए आज के लिए इतना ही। कल हम लोग क्या करेंगे कि मुगल साम्राज्य को शुरू कर लेंगे, जो बहुत ज़्यादा exam के पर्पज से इंपॉर्टेंट होता है। तो ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, कमेंट करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। तो जय हिंद, जय भारत।